नमस्कार सातियों, बहुत सारे हमारे dog lovers हैं जो कि street dog का ध्यान रखते हैं और बार-बार मुझे comment भी करते हैं बहुत अचा लगता है कि आप street dog की इस तरीके से care करते हैं मैंने एक वीडियो बनाया था कि street dog को आपको क्या-क्या खिराना चाहिए वो वीडियो मौन भाई description में लगा जाना था कि सब भी को पता चले कि street dog को हमें क्या क्या देना चाहिए उसका food क्या होना चाहिए लेकिन बार बार उस वीडियो पर comment आ रहे थे कि sir हमें street dog को कितनी बार देना चाहिए तो देखिए अगर आपने street dog को अपने घर पे रख रखा है तो घर पे रखा है तो आपकी duty है कि आप उसे कम से कब तीन बार भोजन करवाएं अगर वो puppy stage में है तो कम से कम कह रहा हूँ पपी को आप चार बार भी दे सकते हैं लेकिन वो अगर दो तीन महीने का हो गया है तो उसके बाद उसे तीन बार देना सुरू कर दीजिए और अगर वो बड़ा हो गया है यानि कि adult stage में आ गया है तो उसे दो बार दीजिए ये बहुत ही शांदार रहेगा फिर उसे दो बार खाना आप अमेसा खिलाते रहें अच्छा रहेगा लेकिन एक stage ऐसे आएगी जब वो दो बार मीखा करके एक बार खाना सुरू कर देगा तो वो कोई प्रॉब्लम नहीं है तो इस तरीके से आप गर पे जो रखा है उसके लिए कर सकते हैं अब बात करते हैं जो बाहर है जो सबज के घुमता है तो भाई जो सबज के घुमता है उसके लिए आप दो बार खाने की व्यवस्ता कीजिए ये बहुत ही शानदार रहेगा दो बार अगर आप देते हैं सुबह भी और शाम को भी एक रिूटीन मना करके तो वो अपने आप आएगा और आपके यहां से खाना करके जाएगा तो जो dog food हम घोमेड देते हैं हमारे street dog को तो भाई वो दिन में दो बार दीजिए बहुत ही शांदार रहेगा आपके लिए भी regularity अच्छी रहेगी और उसके लिए भी बहुत शांदार रहेगा इसके अलाबा सबसे सचता जो protein का source है वो आप लोगों को बताया गया और वो था soya chunk यानि कि soya bean की जो बड़ी होती है soya बड़ी जिसे बोलता है तो भाई soya बड़ी बहुत ही शांदार है आप हलकी से देखो बिलकुल कम टाइम लगेगा boil करके 8-10 दाने आपने boil किये प्रती dog के हिसाब से और boil करके और बेचारों को दे दीजिए बहुत ही शांदार रहेगा उसमें आप चावल मिला करके दे सकते हैं कुछ भी जो आपके घर की चीज़ें हैं उनको जो dog के लिए सही रहती है वो मिला करके आप दे दीजिए दिन में दो बार पाई आनंद बहुत ही शांदार रहेगा सबी चीज़े उसको अगर मिलेगी तो भाई ग्रोध भी शांदार होगी लेकिन इस्टीट डोग की भी आप डिवार्मिंग जरूर करवाते हैं लेकिन यार एक बार दो तिन महीने से जब आपकी गली में हैं आपके घर में हैं तो उसकी डिवार्मिंग जरूर अच्छी दवासे करवा दीजिए बदल बदल करके और फिर खाना दो बार दे दीजिए भाई वाह मजा आ जाएगा वो भी शांदार रहेगा और आपको मैं है कर में हम जहिए जहिए भी शचर्मिंग जढ़ है